24 गंटे में लगभग 15,000 मामले मिले और 445 मौतें, कुल संक्रमित मरीजों की संख्या 4,25,000 के पार हुई गलवान ब्याली विवाद पर विपक्षी तलो ने संसदिय समिती की बैठक बुलाने की मांग की बीज़ेपी ने कहा कोरोना काल में बैठक मुम्किन नहीं चीनी सैनिकों की घुसपैट ना होने का दावा करने वाला पीएम मोधी का ब्यान, पीएमों ने आधिकारिक ब्यान से डिलीट किया कॉंग्रिस नेता कपिल सिब्बल ने सवाल उठाए तेल कंपनियों ने लगातार सूलवे दिन भी पेट्रॉल डीजल की कीमते बढ़ाई दिली में एक लीटर पेट्रॉल उन्यासी रुपए चपपन पैसे का हुआ मणिपुर में सरकार बचाने के लिए असम सरकार के मंतरी हेमंद बिश्वा सर्मा इमफाल पहुंचे मेखाले के सीएम कोनराज संगमा भी साथ में कानपुर के सरकारी शल्टर होम में 57 लड़कियां कोरोना पॉजिटिव मिली साथ लड़कियों के गर्ववती मिलने पर हड़कम गरीब कल्यान रोजगार योजना के दायरे में पस्षिम बंगाल का एक भी जिला शामिल नहीं लोगसभा में कॉंग्रेस नेता अधीर रंजन चौधरी ने पीए मोधी को चिट्थी लिखी कॉरोना वाइरस ने अमेरिका में अब तक एक लाग बाईस हजार लोगों की जान ली ब्राजील में मौत का आखड़ा पचास हजार हुआ और दुनिया भर में 24 घंटे में रिकॉर्ड एक लाग तिरासी हजार नए मामले सामने आए 90 लाग से ज्यादा लोग संक्रमण की चपेट में आए